आज हम इस वीडियो में स्कॉलरशिप के बारे में जानेंगे। जो बच्चे 2020 में टेंथ या ट्वेल्थ के एग्ज़ाम दे चुके हैं, क्या उन्हें स्कॉलरशिप मिलेगा या नहीं मिलेगा? तो मैं आपको बता दूं कि जो बच्चे के स्कॉलरशिप में नाम आया हुआ है उसी बच्चे को सिर्फ स्कॉलरशिप का लाभ मिलेगा अथवा दूसरे बच्चों को नहीं मिलेगा। तो मैं आपको इस वीडियो में बता दूं कि आप कैसे आप जानेंगे कि मेरा नाम स्कॉलरशिप में आया है कि नहीं आया है। तो मैं आपको उसी साइट पर ले चलूँगा और एक एक स्टेप बताऊंगा चेक करने के लिए। तो सबसे पहले आप तो सबसे पहले आप क्रोम खोलेंगे। क्रोम खोलने के बाद आप सर्च बटन पर क्लिक कर कर यहाँ पर ई कल्याण सर्च करेंगे। ई कल्याण सर्च करने के बाद आपको ऐसा साइट खुलेगा। ऐसे साइट खुलने के बाद सबसे ऊपर आप देख रहे हैं लिखा हुआ ई कल्याण है, आप उस पर क्लिक करेंगे। वो खुलने के बाद आपका ये साइट खुल जाएगा, ई कल्याण साइट खुलेगा। तो आप यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ लिखा हुआ है मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना, मुख्यमंत्री बालिका स्नातक प्रोत्साहन योजना 2019 के लिए आवेदन करें। तो आप उस पर क्लिक करेंगे। वह खुलने के बाद यह आपका साइट खुल जाएगा और जैसे कि आप नीचे देख रहे हैं कि यहाँ रेड कलर में लिखा हुआ है इंटरमीडिएट के लिए जो बच्चे पास हैं वो अपना फॉर्म भर सकते हैं और जो टेंथ वाले बच्चे हैं वो अपना फॉर्म भर सकते हैं और चेक कर सकते हैं। तो आपको जो क्लास के चेक करना है आप उस पर क्लिक कर कर अपना चेक कर सकते हैं। तो मैं आपको टेंथ क्लास वाले कर कर बताता हूँ। तो जैसे कि आप नीचे देख रहे हैं यहाँ लिखा हुआ है मुख्यमंत्री बालिका टेंथ पास प्रोत्साहन योजना, तो आप उस पर क्लिक करेंगे तो then उसके बाद आपका यह साइट होम पेज खुलेगा। तो यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ दिया हुआ है guideline for updating student bank detail pass of year. जैसे कि जो बच्चे का स्कॉलरशिप में नाम होगा उस बच्चे को क्या क्या देना होगा। तो जैसे कि बैंक अकाउंट देना होगा, name of student, IFSC code, bank branch number, mobile number, Aadhaar card, family income certificate, ये सब देना होगा। Then उसके बाद आप नीचे आएंगे तो दिया हुआ है फिलिंग द एप्लीकेशन फॉर्म, कैसे आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं वो स्टेप दिया हुआ है। उसके बाद अपना इंपॉर्टेंट लिंक की तरफ चलते हैं। तो मैं आपको इंपॉर्टेंट लिंक की तरफ ले चलता हूँ। तो इंपॉर्टेंट लिंक जैसे आप यहाँ नीचे देख रहे हैं क्लिक here to apply. तो सबसे पहले आप क्लिक here to apply पर क्लिक करेंगे। Then उसके बाद आपका ऐसा साइट खुलेगा, होम पेज खुलेगा। तो आपको यहाँ रजिस्ट्रेशन नंबर आपका ट्वेल्व या टेंथ के रजिस्ट्रेशन नंबर को देना है। Then उसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ देना है। उसके बाद टोटल नंबर मार्क्स देना है जितना आपका ट्वेल्व में या टेंथ में नंबर आया हुआ है। फिर आपको ये कोड को फिल करना है। उसके बाद आपका खुलेगा। मैं आपको करके बता, जैसे आप अपना registration number date of birth fill कर देंगे और ओके करेंगे कोड डालकर, तो then उसके बाद ऐसा साइट खुलेगा। यहाँ लिखा रहेगा डिस्ट्रिक्ट वाइज स्टूडेंट लिस्ट। तो जो आपने डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं उसमें जाकर अपना डिस्ट्रिक्ट सर्च करेंगे। उसके बाद आप अपना कॉलेज का नाम सर्च करेंगे। उसके बाद अपना कॉलेज का नाम सर्च करेंगे तो जैसे कॉलेज का नाम सर्च कर कर उसमें डाल देंगे तो व्यू पर क्लिक करेंगे। तो व्यू करने के लिए जैसे आप खोलेंगे तो नीचे आप देखेंगे कि आपका नीचे खुल गया है स्कॉलरशिप लिस्ट। जो बच्चे का नाम है और फादर्स नेम दिया हुआ है, मदर्स नेम दिया हुआ है, फिर रजिस्ट्रेशन नंबर दिया हुआ है और ऑनलाइन कॉन्टैक्ट सबमिटेड जो बच्चे सबमिट कर चुके हैं, जिनको पेमेंट मिल चुका है, वह सब यहाँ शो करेगा। जैसे कि आप देख रहे हैं सारे बच्चे जो ग्रीन कलर का दिया हुआ है उनका पेमेंट डन हो चुका है। जो ये रेड कलर का है उनका नाम है बट वो अभी तक फॉर्म नहीं भरे हुए हैं। तो जैसे आप ये देख रहे हैं कि इसी तरह का आपका कॉलेज के नाम के नीचे खुलेगा। तो अपना नाम सर्च कर ले, अगर आपका नाम उसमें है तो आपको स्कॉलरशिप का लाभ मिलेगा अथवा नहीं मिलेगा, क्योंकि जो बच्चे का कॉलेज में नाम आया है स्कॉलरशिप लिस्ट में उन्हीं को सिर्फ स्कॉलरशिप मिलेगा अथवा अदरवाइज़ को नहीं मिलेगा। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि यहाँ बावन बच्चे को मिला हुआ है। तो इसी तरह आप अपने स्कूल को, कॉलेज को चेक कर सकते हैं। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। Thank you for watching this video. Please like, share and subscribe my channel.